हालो एवरीवान मेरा नाम सांस्कृति सिंग है और आज मैं आप लोगों के साथ राजस्थान ड्रेन कंट्रोल एक्ट को स्टार्ट करूगी आपने देखा होगा कि लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि इसमें टोटल सेक्शन्स जो है वो 32 है चाप्टर्स जो है है इसको प्रेसिदेंट की जो गनी ती वो मिली थी 25 वरवरी 2003 को और इंफोर्समेंट में यह आया था 1 April 2003 को ठीक है और जो इसमें amendment हुई है 2017 में जो हुई है by the act number 33 of 2017 में जो इसमें amendment हुई है उसमें आपने देखा है कि sections को insert कर दिया गया है मतलब add कर दिया गया है और दो chapters भी add कर दिये गये हैं तो देखा जाए तो जो total जो इनकी numbering है वो enhance हो गई है 32 से लेकर 43 तक और 7 से 9 तक लेकिन जो आपको chapters के नाम है वो आपको ऐसे ही याद रखने है कि क्योंकि total जो chapter है वो सिर्फ 7 ही given है और sections के जो numbering है वो 32 तक ही given है ओके चलिए स्टार्ट करते हैं राजस्तान रेंट कंट्रोल आट 2001 यह इसका act number one है लेकिन of 2003 है क्योंकि जो इसको consent मिली थी और जो इनफोर्समेंट में आया था यह 2003 में आया था इसके बाद आपने देखा कि जो इसको consent मिली थी वो आपके precedence से मिली थी और कब मिली थी 25 फरवरी 2003 को आपको यहाँ जो याद रखना है वो यह याद रखना है कि इस act को 2001 का जो राजस्तान रेंट कंट्रोल act है इसको जो consent मिली थी वो प्रेसिडेंट से मिली थी ना कि गवर्नर से मिली थी और वो कब मिली थी वो आपके 25 फरवरी 2003 को मिली थी तो इससे सेक्शन आते हैं 1, 2, 5 सेक्शन इसमें आते हैं आपने दिखाओ सेक्शन 1 जो है वो तीन चीज़ों की बात करता है कौन-कौन सी short title, extent and commencement की section 1 में तीन चीज़े cover होती है short title, extent and commencement और इसमें तीन clauses given है 1, 2 and 3 तो close 1 में क्या given है इसका title given है आप देखे इसमें लिखा हुआ है The Rajasthan Rent Control Act 2001 तो जो ये act है इसका ये short title क्या हुआ इसका short title ये हुआ कि this act may be called as The Rajasthan Rent Control Act 2001 उसके बाद close 2 क्या कहता है close 2 कहता है कि जो Rajasthan Rent Control Act 2001 है उसका extent कहां तक होगा उसका जो विस्तार है वो कहां तक होगा तो 2 बताता है कि first instance में मतलब first instance में आपको ये जो close 2 है इसको आपको two parts में देखना होगा number 1 कि it shall extend यहाँ पे word shall लिखा है मतलब it is mandatory ये compulsory है कि first instance में Rajasthan Rent Control Act 2001 जो है वो extend होगा उन municipal areas पे जो की district headquarters में आते हैं state के ठीक है और उसके बाद later on ये जो second part है इस clause का वो ये है कि later on other municipal areas पे भी ये लग सकता है अगर state government चाहे तो यहाँ पे word में लिखा है तो आपको इस clause को two parts में करना है part 1 ये शाल, second, में तो शाल के लिए क्या है कि first instance के लिए तो ये applicable होगा ही होगा कहाँ पर municipal areas में जो की comprising है district headquarters में state के district headquarters में and later on अगर state government चाहे तो इस act को apply करवा सकती है दूसरे municipal areas पी लेकिन इस state government की discretionary power है आपने देखेंगे आगे कि municipal areas कहाँ आता है ये section 2E में इसका जिकर कर रखा है लेकिन 2E में सिर्फ एक declaration given है जो हम definition आगे पढ़ेंगे तो इस municipal area को आपको इसके साथ पढ़ना होगा section 2 clause 39 of the municipalities act 2009 clear आपको ये चीज़े साथ साथ याद करके चलनी है तो उसके बाद class 3 क्या कहता है कि ये enforcement में एक आप आया था तो enforcement में आया था 1 April 2003 को आपने देखा कि हमने section 1 में तीन चीज़े पढ़ी है जैसा कि इसके heading में given है क्या short title, इसका extent, इसका commencement और इसमें तीन ही clauses given है number 1 क्या कहता है This act may be called The Rajasthan Rent Control Act 2001 ये इसका short title हुआ clause 2 ये कहता है कि ये कहां कहां extend होगा तो clause 2 को आपको दो तरह से पढ़ना है एक तो word shall लिखा है दूसरा word may लिखा है तो shall किसके लिए applicable है shall है first instance में ये कहां लगेगा ये उन municipal areas पे लगेगा जो कि district headquarters में है state के और later on ये कहां लगेगा कि ये later on जो है वो other municipal areas पे लग सकता है अगर state government चाहे तो ठीक है and clause 3 क्या कहता है कि enforcement में कब आया था ये enforcement में आया था आपके 1 April 2003 को clear अब करते हम section 2 section 2 में हमारे definitions given है परिभाषाएं given है और कितनी परिभाषाएं है total इसमें 11 परिभाषाएं है पहले इसमें 10 definitions given थी लेकिन आप देखेंगे कि आगे हम पढ़ेंगे एक definition है rent authority की वो इन्होंने insert कर दी कब insert की इन्होंने इन्होंने insert की 2017 के act के थूँ उसको insert कर दिया जो के enforcement में आई 18 October 2010 को तो इसमें total definitions कितनी है section 2 में 11 definitions है तो हम one by one cover करते चलेंगे first definition है amenities amenities का मतलब क्या होता है सुख सुविधाएं तो 2A में आपकी amenities given है amenities का मतलब सुख सुविधाएं आपको जो बात यहां पर याद रखनी है वो ये है कि इस definition में सुख सुविधाएं जो है वो कोई उनकी परिभाशा given नहीं है कि सुख सुविधाएं होती क्या है ऐसा नहीं लिखा हुआ है इन्होंने लिखा हुआ है कि amenities में क्या क्या आता है includes क्या क्या है ठीक है क्या ये include क्या करता है इसके अंतरगत क्या चीज़ें आती है तो आप दीखो amenities में क्या क्या आती है सबसे पहले supply किसकी पानी की और बिजली की क्योंकि water और electricity दोनों must है उसके बाद passage मतलब रस्ता भी हमें चाहिए तीसरा सीडियां staircase भी हमें चाहिए चोथा हमें natural light भी प्रकर्तिक प्रकाश की भी हमें आउशकता पड़ेगी उसके बाद levetries मतलब शोचाले उसकी भी जरुत पड़ेगी lift lift भी जो है amenities की परिभाशा में आ सकता है telephone services and then tv cable services और उसके बाद लिखा है और the like मतलब ऐसे ही चीज़े और भी इसमें सम्मिलित की जा सकती है तो आपने देखा section 2 के A में हमने amenities को पढ़ा और amenities का मतलब होता है सुक्सुविधाएं तो सुक्सुविधाएं जो है उसके अंतरगत क्या क्या आती है उसके अंतरगत total 11 चीज़ें आती है total 11 सुक्सुविधाएं आती है सबसे पहले बिजली और पानी की सुविधा दूसरा passage रस्ता तीसरा सेढिया फौर्थ natural light पांच्वा लेवेटरीज छटा लेफ्ट साथवा कंजर्वेंसी मतलब सफाई और आठवा सेनिटरी सर्विशिज नौवा टेलीफोन सर्विशिज और दसवा आपके टीवी केवल सर्विशिज और तरलाइक ऐसे ही और चीज़ें पीसमें आ सकती है तो बहुत एज़ी है इनको आप टिप्स पर याद करना कि एमिनिटरीज में क्या क्या आता है सप्लाइ और और एन लेक्रिसिटी फिर आपका पैसेज स्टेरकेस आपके लिफ्ट फिर आपकी नैच्रल लाइट आती है इसमें फिर आपकी कंजर्वेंसी और सेनिटरी सर्विसिज आती है फिर आपकी टेलीफोन और केबल सर्विसिज आती है और ऐसी और भी चीज़े आ सकती है ठीके उसके बाद क्लाउस बी जो क्या कहता है आपिलेट रेंट ट्राइबुनल आपने देखा होगा कि एंगलेश में जो है यह जो एमिनिटीज हैं यह एलफाबेटिकली चलेंगी लेकिन हिंदी मेडियूम वालों के लिए ऐसा नहीं है अगर आप उन्हें बार बार रिवाइस करेंगे तो चीज़े आपको याद हो जाएंगी तो बी में क्या है अपिलेट रेंट ट्राइबुनल अपिलेट रेंट ट्राइबुनल कंस्टिटीटिट अंडर सेक्शन 19 इन्होंने अपिलेट रेंट ट्राइबुनल को डिफाइन नहीं किया हुआ है बट इन्होंने सिर्फ एक डेकलरेशन दी है कि Appellated Rent Tribunal वो होगा जो कि Section 19 में given है हम वहाँ उसको फर्दर डिटेल से पढ़ेंगे अब Section 2C, 2C में क्या है हमारा Landlord आपको Definition important है Definition से Direct Question भी पूछ लिया जाता है और आपको यह Definition वेसे भी याद रखनी है क्योंकि पूरे Act में आप 3-4 चीज़ें पढ़ते हैं Landlord, Tenant, Rent Tribunal, Appellate Rent Tribunal, Rent Authority तो आपको इनके जो Clauses है वो याद होने चाहिए ताकि जब भी Landlord पूछा जाए या आप लिखें तो आप Bracket में इसको 2C करके लिख दें ताकि examiner को यह लगे कि यह बच्चे को याद है कि Landlord की Definition कहा है This is the way to enhance your marks इसके बाद हम पढ़ेंगे Landlord ठीक है? Landlord का मतलब क्या है? Any person क्या कह रहा है? Any person अब देखें Landlord की Definition को भी हम 2 parts में करेंगे Number 1 यहां से and Number 2 यहां से तो Landlord का मतलब होता है कोई भी person वो person जो की receive कर रहा है rent को या entitled to receive है किसके लिए entitled है? Rent के लिए किसका rent? Premises का rent अब वो rent या तो receive कर रहा है या entitled to receive है अपने खुद की account पे क्योंकि वो Landlord है तो खुद receive कर रहा है अगर वो Landlord ना होकर Landlord का Agent भी हो सकता है Trusty भी हो सकता है Guardian भी हो सकता है और Receiver भी हो सकता है ठीके? तो यह हो गया Landlord की परिभाशा में यह आते हैं और दूसरा पार्ट इसका यह है कि किस का रेंट? Premise का रेंट कैसे? खुद के account पे कर रहा है मतलब खुद ले रहा है Landlord है वो इसलिए ले रहा है या वो Landlord ना होकर Landlord का Agent, Trusty, Guardian, Receiver भी हो सकता है तो वो भी रेंट ले सकता है Receive कर सकता है ऐसा इस definition में कहा गया है और दूसरा पार्ट क्या है Who would so receive और entitled to receive मतलब एक ऐसा इसा इनसान भी हो सकता है जो कि receive करता या करने का अधिकार रखता कब? If the premises were led to a tenant तो हमने उस इनसान को भी Landlord की definition में cover किया है उसके बाद है definition To deeming lease, lease मतलब पटा, हम किसी को जमीन पटे पे देते हैं तो वो lease कहलाती है इसमें सिर्फ इतना declare किया है कि lease का मतलब वो होगा जो की transfer of property at 1882 के में define कर रखी है और वहाँ पे कहा define कर रखी है आपके lease? आपके lease section 105 में define कर रखी है ठीक है? lease का chapter कौन सा है? वहाँ पर chapter 5 वहाँ पे sections 105 से लेकर 117 तक lease के बारे में बात करते हैं और lease किस में define है? section 105 में define है lease का मतलब क्या होता है? lease का मतलब होता है कि जब कोई एक इनसान दूसरे इनसान को एक premises मतलब एक land lease के लिए जरूरी है immovable property का होना तो immovable property को जब आप immovable property का जो right है वो किसी को transfer करते हो mind it यहाँ पे ownership transfer नहीं हो रही है यहाँ पे सिफ right to enjoy transfer हो रहा है जो lesser है वो अपनी जमीन किसी को देता है कि अपना तुम right जो है वो किसी को देता है कि तुम इस land को enjoy करो certain time के लिए या perpetuity के लिए consideration लेगा उसके बदले में वो क्या होगी price, money, share of crops तो यह सब चीज़े हैं तो section 105 of TPA में आपके lease define है और यहाँ पे lease कहां दे रखा है 2D में दे रखा है इन्होंने lease को define नहीं किया हुआ in fact इन्होंने सिर्फ एक declaration दी है कि lease जो है वो क्या होती है वो define है Transfer of Property Act में section 105 में define है वहाँ chapter 5 जो है वो lease की बात करता है उसमें sections 105 से लिक 117 दगाते हैं clear उसके बाद 2E 2E में क्या है आपड municipal area municipal area यह भी declaration की बात करते हैं कि municipal area का मतलब वो होता है जो कि define है राजस्थान Municipalities Act 2009 में तो जब आप वो act देखेंगे तो उस act के section number 2 में clause 39 में जो है इसका definition दे रखा है municipal area का उस definition में भी एक declaration दे रखी है कि municipal area वो territorial area होगा जिसको state government time to time specify करती है लेकिन for the time being आपको यह चीज़ यहाँ पर रियाद रखनी है कि 2E में municipal area given है और यह बताते हैं कि municipal area क्या होगा क्यते municipal area वो होगा जो कि define कर रखा है राजस्थान Municipalities Act 2009 में तो वहाँ उस Act के section number 2 clause 39 में municipal area define कर रखा है मतलब declare कर रखा है वहाँ भी कि वो area वो होगा जो state government जिसको notify करेगी clear अभी हमने municipal area एक जगे और भी पढ़ा था कहां पढ़ा था हमने section 1 के clause 2 में हमने पढ़ा था यह जो act है यह first instance में कहां applicable होगा municipal area में होगा और अब हमने municipal area कहां पढ़ा वो आपने पढ़ा section 2E में और यह फर्दर बताता है कि जो municipal area है वो तो से जो act 2009 है राजसान municipalities act 2009 है उस act में given है उस act की कौन सी परिभाशा में है section 2 के clause 39 में है और वहां क्या कहता है section 2 clause 39 कि municipality area वो होगा जो कि state government notify करेगी clear चलिए आगे चलते है premises अब आप देखेंगे इसमें premises का definition जो है to f में दे रखी है premises का मतलब क्या होता है परिसर ठीक है परिसर और वो किस में है to f में है problems के point of you से भी definition important है पूछ सकते हैं कि premises किस में दे रखा है तो आपको वो options दे देंगे a में b में c में या f में तो आपको बताना होगा 2 f में given है हम जब ये act को complete कर लेंगे तो उसके बाद हम इसके mcqs भी करेंगे जितने भी जहां भी इसके mcqs हैं वो हम सब बैठ कर सब उसको revise करेंगे मैं आपको एक एक चीज इसमें cover कर वाँगी ताकि आप लोगों के tips भी हो जाए मेरे साथ साथ उसके बाद section 2 f 2 f क्या कहता है premises का जिकर करता है कि तब premises का मतलब क्या होता है कि तब premises का मतलब होता है close a और close b इसमें आप देखे premises को भी इन्होंने 2 parts में जो है बाट रखा है सबसे पहले premises में लैंड भी आती है और building भी आती है तो premises में क्या क्या आता है land और building आती है तो सबसे पहले हम देखेंगे इसमें कह रहे है premises का मतलब any land लेकिन not being used for agricultural purpose इन्होंने पहले broad definition दी कि premises का मतलब any land कोई भी भूमी लेकिन बात में इन्होंने अपनी definition को restrict कर दिया यह कहकर कि land तो कोई भी हो सकती है लेकिन वो land नहीं होगी जो कि agriculture purpose के लिए इस्तमाल की जाती है और उसके बाद and दूसरा any building और part of building दूसरा premises में क्या आता है building और part of building या तो पूरी एक building हो या building ना हो कि उसका कोई एक part उसका एक हिस्सा भी जो है premises के definition में आता है लेकिन फिर उनों ने जो है इस definition को restrict कर दिया यह कहकर कि other than farm building building तो होगी लेकिन other than farm building होगी तो आपनी दो चीज़ें देखी premises का मतलब any land but not used for agriculture purpose दूसरा any building or part of building but other than farm building तो आपको यह दो चीज़ें याद रखनी है यह prelims का question भी बनता है आप यहाँ पर अपनी उसकी उपर बेरेट की उपर pt लिख लीजिए उसके बाद इस definition को हम continue करते हैं any building और part of building वो या तो किराय पे दी हुई है या किराय पे देने के लिए intention उसने रखी हुए कि मैं किराय पे इसको दे सकता हूँ ठीक है किस चीज़ के लिए residence purpose के लिए भी दे सकता है उस building को commercial use के लिए भी दे सकता है और किसी और other purpose के लिए भी इसको building को किराय पे दे सकता है ठीक है तो आपने पढ़ा इसमें any building और part of building but other than farm building let or intended to be let for what purposes residence, commercial और any other purpose including इसका मतलब including ये definition जो है वो exhaustive नहीं है complete नहीं है क्योंकि premises के अंतरगत ये ये चीज़ें भी आ सकती है कौन कौन सी अब हम देखेंगे इसमें चार चीज़ें और आती है वो क्या है कहता कोई भी garden हो सकता है ground हो सकता है go down हो सकता है और garage हो सकता है और out house भी हो सकता है अगर है तो वो out house जो की Appertinent है to such building के या part of building के मतलब जुड़ा हुआ है तो आपको यह याद रखना है इसमें Garden, Ground, Go Down, Garage इसको आप ऐसे याद रख लेजे 4G से ठीक है Garden, Ground, Go Down and Garage और पाँचवी चीज़ क्या है Outhouse, if any Outhouse भी हो सकता है अगर वो उस building के साथ जुड़ा हुआ है तो उसके बाद second चीज़ क्या आती है कोई भी furniture furniture भी premises के अंदर आता है लेकिन वो furniture landlord ने supply किया हो उस building में या part of building में तो furniture भी इसकी definition में आ सकता है पूछ सकते हैं आप से problems में इस पे भी कि क्या furniture जो है वो premises के definition में आ सकता है तो yes, of course वो आ सकता है ठीक है 2F के sub clause B में sub clause 2 में furniture आता है उसके बाद third चीज़ क्या है कोई भी fitting affixed fitting होती है ना बिचले की पाने की कोई भी fitting जो affixed होती है वो भी आ सकती है और amenities भी आ सकती है अपने पढ़ा था amenities कहां given है section 2A में amenities पढ़ा था हमने तो अब यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं कि कोई भी fitting affixed या amenities जो की हैं वो भी आ सकती है premises की परिभाशा में अगर landlord ने कोई fitting affix करवाई है या amenities दी हैं ताकि जादा beneficial enjoyment हो सके tenant का तो यह भी इसकी definition में आता है उसके बाद fourth चीज क्या है any land कोई भी land जो की apportinent हो जुड़ी हुई हो उस building से या उसके part से और उसको let कर रखा हो with such building मतलब उसको भी किराय पे दे रखा हो तो यह भी जो है वो premises की definition में आएगी हमने उपर पढ़ा था any land तो any land यहां भी आ गई लेकिन यहां भी land आ गई लेकिन यह जो land है इसके लिए जरूरी है कि वो apportinent हो जुड़ी हुई हो building के साथ और उसको भी किराय पे दिया हुआ हो तो ऐसी भूमे भी premises के अंत्रगत आएगी उसके बाद आपको क्या करना है अभी तक तो हमने यह पढ़ा था कि premises में क्या-क्या आता है अब हम पढ़ेंगे premises में क्या-क्या नहीं आता है तो यहां से भी आपका prelims का question बनता है कि इसमें क्या-क्या नहीं आता है अब हम इसमें देखेंगे और एक other accommodation accommodation का मतलब भी रहने की जगे ही होती है ठीक है तो ये दो चीजें नहीं आती और ये दो चीजें किस में नहीं आती hotel में नहीं आती धरमशाला में नहीं आती inn में नहीं आती सराय में नहीं आती lodging में नहीं आती boarding house में नहीं आती और hostel में नहीं आती तो यहाँ से भी आपका prelims का question बनता है कि premises की जो परिभाशा जो 2F में given है उसमें क्या-क्या नहीं आता है तो उसमें दो चीजें नहीं आती हैं और वो दो चीजें कौन सी हैं? एक आपका room और एक दूसरा other accommodation यह room और accommodation की जो हम बात कर रहे हैं वो किस में होंगे? hotel, dharamshala, inn, sarai, lodging house, boarding house और hostel यह सब एक जैसे ही होते हैं धharamshala आपको पता है, hotel आपको पता है sarai क्या होती है, inn क्या होती है lodging house क्या होते हैं और boarding house क्या होते हैं जैसे जैसे आप बड़े-बड़े शहरों में, Mumbai जैसे शहरों में यह चीज़े वहाँ पर common है sarai, inn, ठीक है? उसके बाद, explanation section 2F, premises के साथ एक explanation भी attached है और वो explanation क्या कहती है? वो कहती है, in the absence of contract to the contrary मतलब, इन्होंने एक condition लगा रखी है कि in the absence of contract to the contrary जो top है, छट का जो उपर है जो top of the roof है वो जो है, premises का हिस्सा नहीं माना जाएगा जो हम tenant को किराय पर देते हैं तो छट का जो उपरी भाग है वो premises में नहीं आएगा लेकिन अगर contract हुआ है landlord और tenant के बीच में तो yes, top of the roof भी जो है premises का part हो सकती है हमने contract कहां पढ़ेंगे? section 2 edge of the Indian contract act 1872 में हम इसको पढ़ेंगे आने वाले समय में ठीक है? तो लेकिन जो general rule है वो ये है कि जो top of the roof है छट का जो उपरी भाग है वो premises में नहीं आएगा clear? तो हमने क्या पढ़ा? premises की definition किसमें है? to, f में given है और इसमें दो चीजें हम पढ़ते हैं क्या क्या आता है, फिर हम पढ़ेंगे इसमें क्या नहीं आता है और फिर इसके साथ एक explanation attached है मेरी आप सभी से request है कि आप इसको revise करें बार-बार जितना आप इसको revise करेंगे, जितनी बार इसकी mental revision करेंगे चीजें आपको tips पे हो जाएंगे clear? अगर आपको कोई भी doubt हो तो please आप मुझे message भी कर सकते हैं और पूछ भी सकते हैं लेकिन मेरी आप सबसे request है कि पढ़ते समय आप अपने bear act को लेकर बैठिए ओके? थांक यू अपकर एंगे